हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं John keats और फ्रेंड्स John keats पर काफ़ी कुछ हम स्टडी भी कर चुके हैं, लेकिन फ्रेंड्स अभी भी ऐसा लगता है कि कुछ पॉइंट्स अभी बच गए हैं जो आपसे शेयर करना बड़ा ज़रूरी है। फ्रेंड्स कुछ जो इम्पोर्टेंट बातें हैं वो कीट्स की बायोग्राफी को लेकर हो सकती हैं, कीट्स के वर्क्स को लेकर हो सकती हैं या कीट्स की पर्सनल लाइफ को लेकर हो सकती है। तो उन इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स स्टार्ट। देखिए, मैथ्यू अर्नोल्ड ने John keats के बारे में कमेंट्स किए हैं और सबसे पहला कमेंट तो रहा है कि Keats is enchantingly and abundantly, abundantly, abundantly sensuous. देखिए फ्रेंड्स, एन्चेंटिंगली कहते हैं बड़े मोहक तरीके से और अबंडेंटली कहते हैं प्रचुर तरीके से। और सेंसुअस का अर्थ होता है फ्रेंड्स कोई ऐसी वस्तु जिसको इंद्रियाँ जो है वो समझ लेती हैं, जिसको हमारे सेंस ऑर्गन समझ पाते हैं, या जिसको हम सिंपल भाषा में कह देते हैं इंद्रिय ग्राही को। तो कीट्स को कहा है मैथ्यू अर्नोल्ड ने कि जो John keats है वो एन्चेंटिंगली एंड अबंडेंटली सेंसुअस है। इसी के अलावा एक और क्रिटिकल कमेंट, अ, John keats को लेकर अर्नोल्ड ने किया, वो कहा कि Keats had flint of iron in him. यहाँ एक नया वर्ड आया फ्रेंड्स, फ्लिंट, और इस फ्लिंट का मतलब होता है कठोर। एक पत्थर होता है जिसे हम चकमक पत्थर कहते हैं, जो लोहे से भी कठोर होता है। तो यहाँ कीट्स को क्या कह दिया कि वो कैसा कठोर है, लोहे के जैसा कठोर है। क्लियर फ्रेंड्स, दोनों पॉइंट क्लियर हैं, बड़े अच्छे हैं और एग्जाम में ये दोनों क्रिटिकल कमेंट्स जो हैं अक्सर आते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स John keats ने एक प्ले लिखा और उस प्ले का नाम था Otho the Great. John Keats Otho the Great. और इसकी अगर बात करें प्ले की तो ये क्या था फ्रेंड्स, ये था ट्रेजेडी। और कितने एक्ट में, इन 5 एक्ट्स।
और फ्रेंड्स एक चीज़ और है, जो ऑथर प्ले लिखते हैं, ऑथर से मतलब जो पोएट्स प्ले लिखते हैं, उनके जो प्लेज होते हैं उनको हम कहते हैं पोएटिक प्ले। क्लियर फ्रेंड्स? क्योंकि वो लिरिकल होते हैं, उनमें जो लिरिक की क्वालिटी होती है वो नेचुरली होती है। Who killed John Keats? I say who killed John Keats, कि John keats को किसने मारा है। Who killed John Keats, John Keats को कितने, किसने मारा? आई से क्वार्टरली, कि मैं कहता हूं John keats को अगर मारा है तो वो किसने मारा है? वो मारा है क्वार्टरली ने। और क्वार्टरली क्या है फ्रेंड्स? जो क्वार्टरली रिव्यू और एडिनबर्ग रिव्यू दो मैगजीन्स थी जिनमें एंडीमियन का जो हार्श क्रिटिसिज्म था उसी को लेके ये जो कमेंट रहा है, ये कमेंट रहा है लॉर्ड बायरन का। लॉर्ड बायरन ने कहा मुझे पता है John keats को किसने मारा, John keats को जो मारा है वो मारा है क्वार्टरली ने। बात क्लियर फ्रेंड्स? लॉर्ड बायरन। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करते हैं कि कीट्स ने जो वर्ड्सवर्थ को कहा है, कीट्स ने एक क्रिटिकल कमेंट वर्ड्सवर्थ के लिए किया और वो क्या कहा, the egotistical sublime. Keats called Wordsworth the egotistical sublime. अब इगोटिस्टिकल सबलाइम का मतलब होता है फ्रेंड्स कोई प्रतापी या कोई शानदार व्यक्ति। क्लियर? इगोटिस्ट तो आप जानते हैं एक ऐसा व्यक्ति जो अहंकारी होता है, जो केवल अपने ही बारे में सोच, सोचता है, उसको इगोटिस्ट कहा जाता है। और ये जो सबलाइम है, सबलाइम का मतलब होता है friends of high level, of high quality. Clear friends? एक बड़ा फेमस नाम रहा है tender is the night, tender is the night. और ये फ्रेंड्स क्या रहा है, ये एक्चुअल में एक नॉवल का टाइटल रहा है टेंडर इज द नाइट। और इस टेंडर इज द नाइट की बात करें तो ये जो नॉवल लिया गया है इस लाइन से लिया गया है, और ये लाइन रही है John keats की एक पोएम में रही है, tender is the night and haply the queen moon is on her throne.
अब समझिए इस बात को कि टेंडर इज द नाइट, की जो रात है वो बड़ी कोमल है। कैसी को है रात? वो कोमल है। एंड हैपली, और हैपली का मतलब होता है फ्रेंड्स शायद, perhaps, the queen moon is on her throne. जो चंद्रमा है, जो चांद की रानी है, वो अपने थ्रोन पर है। और थ्रोन क्या होता है फ्रेंड्स? जो गद्दी होती है, जो तख्त होता है, उसको हम थ्रोन कहते हैं। और देखिए यहाँ जो मून है, मून को शायद आप कंफ्यूज हो सकते हैं इस क्वेश्चन को लेके कि मून के लिए यहाँ हर यूज हुआ है। फ्रेंड्स देखिए जो मून है, मून क्या है? चांद। और हम चांद को अगर बात आती है किसमें, Hindi लैंग्वेज की अगर हम बात करते हैं तो चांद को हम क्या मानते हैं? चंदा मामा दूर के। तो मैस्कुलिन हम चांद को मानते हैं। कभी चांद निकल आता है तो हम क्या कहते हैं? चांद निकल आया। हम ये नहीं कहते चांद निकल आई। क्लियर? तो देखिए लैंग्वेज की कैसी नेचर होती है। जो Hindi है वो तो चांद को मानती है क्या? मैस्कुलिन मानती है, यानी पुरुष मानती है। लेकिन अब English है फ्रेंड्स, जो English है वो जो टेंडर थिंग्स होती हैं, जो ब्यूटी वाली चीज़ें होती हैं या कोमल चीज़ें होती हैं, डेलिकेट थिंग्स होती हैं, उनको वो फेमिनिन मानती है। तो English में जो चांद है, जो मून है, उसको क्या माना जाता है? फेमिनिन। और उसके लिए यहाँ यूज़ किया है her. Clear friends? Tender is the night and haply the queen moon is on her throne. की जो रात है वो बड़ी सुहानी है, बड़ी कोमल है और चांद की देवी अपने तख्त पर आसीन है। ये जो लाइन है फ्रेंड्स, ये ली गई है ओड टू अ नाइटिंगेल से। Ode to a nightingale. Clear friends? लेकिन अब जो बात हम कर रहे थे पहले कि टेंडर इज द नाइट, ये क्या है? ये एक नोवेल का टाइटल है। किस नोवेल का टाइटल है आगे डिस्कस करते हैं। चलिए पहले इसको नोट कर लें फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जो टेंडर इज द नाइट, ये एक नॉवल है by Scott Fitzgerald. Clear friends? Scott Fitzgerald एक ऑथर रहे हैं, नॉवलिस्ट रहे हैं। उन्होंने जो अपने नॉवल का टाइटल लिया वो John keats की जो लाइन है ओड टू नाइटिंगेल की, उससे लिया। क्लियर फ्रेंड्स? और कीट्स को जाना जाता है तो कीट्स ने एक टर्म इंट्रोड्यूस किया और वो टर्म क्या था फ्रेंड्स? वो था नेगेटिव कैपेबिलिटी। नेगेटिव कैपेबिलिटी। नाम आपने डेफिनेटली नेगेटिव कैपेबिलिटी का सुना होगा। ये फ्रेंड्स एक लेटर में John keats ने इंट्रोड्यूस किया इन दिसंबर 1817 में। और जो नेगेटिव कैपेबिलिटी का मतलब क्या है वो है फ्रेंड्स, चलिए अभी डिस्कस कर लेते हैं हम नेगेटिव कैपेबिलिटी को भी साथ साथ। हालांकि ये लिटरेरी टर्म्स का विषय है लेकिन कोई बात नहीं जब ऑथर ने दिया है। देखिए, when a man is capable of being in uncertainties, पहले तो डिफाइन कर दूं, when a man is incapable और किसके, sorry, when a man is capable of being in uncertainties. देखिए इससे समझिए कि जब कोई व्यक्ति कैपेबल होता है, समर्थ होता है, किसमें फ्रेंड्स, बीइंग इन अनसर्टेनिटीज में, अनिश्चितता में, मिस्ट्रीज, मिस्ट्रीज में, रहस्य में, डाउट्स में। Clear friends, capable of being in uncertainties, mysteries, doubts without any irritable reaching, और बिना किसी इरिटेबल रीचिंग के। इरिटेबल रीचिंग से मतलब है बिना किसी पॉइंट पर पहुंचे हुए, after fact and reason. Means जब कोई व्यक्ति अनसर्टेनिटी में होता है, यानी अनसर्टेनिटीज यानी अनिश्चितता में होता है, रहस्य में होता है या डाउट्स में होता है, तो बिना किसी भी फैक्ट और फैक्ट और रीजन के बाद वो किसी निष्कर्ष पे नहीं पहुंचता। तो वो जो निष्कर्ष है उसका, जिस पे वो नहीं पहुंच रहा है, जिस पॉइंट पे वो नहीं पहुंच पा रहा है, वो क्या है फ्रेंड्स, वो ही नेगेटिव कैपेबिलिटी है। अब देखिए, नेगेटिव का मतलब होता है नकारात्मक और कैपेबिलिटी का मतलब होता है सामर्थ्य हमारी, यानी एक ऐसी सामर्थ्य, एक ऐसी पोटेंसी, वो कैसी है जो नेगेटिव है। मीन्स जब हम नेगेटिव होते हैं, अनसर्टेनिटीज में होते हैं, मिस्ट्रीज में होते हैं, डाउट्स में होते हैं, तो हम किसी भी फैक्ट पे, किसी भी रीज़न पे नहीं पहुंच पाते और वो ही हमारी क्या है, नेगेटिव कैपेबिलिटी होती है। बात क्लियर फ्रेंड्स? I hope ये टर्म क्लियर हो गया होगा। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। देखिए कीट्स ने एक और चीज़ कही है, a poet is the most unpoetical of anything.
एक जो पोएट होता है वो संसार में सबसे बड़ी अनपोएटिकल थिंग होती है। Clear friends? A poet is the most unpoetic of anything. कि जो पोएट होता है वो अनपोएटिक होता है। क्लियर फ्रेंड्स? इन एग्जिस्टेंस, अपने अस्तित्व में, अगर अस्तित्व की बात करें तो पोएट क्या होता है? जो पोएट होता है वो अनपोएटिक होता है। क्यों होता है? Because he has no identity. देखिए जो पोएट होता है उसकी कोई आइडेंटिटी नहीं होती, उसकी कोई पहचान नहीं होती, और उस पहचान ना होने के कारण John keats ने कह दिया उसको अनपोएटिक। बात क्लियर? पहचान क्यों नहीं होती? जिस भी पोएम में, जिस पोएम को लिख रहा है, जिस कैरेक्टर को लिख रहा है, वो उसी में ढल जाता है। बिल्कुल ऐसे ही सिंपल वे में समझ सकते हैं, जैसे एक एक्टर होता है, उसकी अपनी कोई पहचान नहीं होती, वो जिस रोल में, जिस रोल को वो प्ले करता है स्टेज पे, वो उसी में ढल जाता है। तो उसी तरह John keats कह रहे हैं कि एक पोएट क्या है, वो मोस्ट अनपोएटिक ऑफ एनीथिंग, वो मोस्ट अनपोएटिक होता है। क्लियर फ्रेंड्स? अनपोएटिकल और just a minute, not poetic, poetical of anything in existence because he has no identity, क्योंकि उसकी अपनी कोई पहचान नहीं होती। क्लियर? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, पीबी शैली जो John keats के ही कंटेम्पोरेरी थे, और इन दोनों पोएट्स में एक समानता ये है कि ये दोनों ही रोमांटिक एज में थे, पहली बात। और दूसरी बात ये है कि दोनों ही बड़ी थोड़ी सी उम्र में, छोटी सी उम्र में चले गए थे। तो फ्रेंड्स, पीबी शैली ने John keats के लिए कहा कि John Keats was a Greek. क्या कहा है? Keats was a Greek. और फ्रेंड्स देखिए, ग्रीक कहने के प्रति जो ग्रीक कहने का मतलब था वो फ्रेंड्स क्या था, जो ग्रीक कल्चर है उसके प्रति जो प्रेम था John keats को, उसके कारण ही पीबी शैली ने इसको ग्रीक कहा। इसके अलावा फ्रेंड्स, पीबी शैली ने John keats को एक टर्म और दिया, one of, one of the inheritors of unfulfilled desire, one of the inheritors of अनफुलफिल्ड डिजायर्स, कि एक ऐसा इनहेरिटर जिसकी जो डिजायर्स हैं वो क्या रही है, अनफुलफिल्ड डिजायर्स रही हैं। मीन्स एक ऐसा व्यक्ति जिसकी जो डिजायर्स हैं, जो इच्छा रही है, वो अनफुलफिल्ड रही है, जो पूरी नहीं हुई। और एक्चुअल में फ्रेंड्स क्या डिजायर थी, इस बात को कमेंट क्यों किया ये भी मैं बता देता हूँ। देखिए John keats की जो डिजायर थी to one of his friend, और जो डिजायर थी फ्रेंड्स वो थी I think I shall be among the English poets after my death. I think I shall be among the English poets after my death. कि मैं चाहता हूँ, क्या इच्छा है मेरी कि मैं ये चाहता हूँ, मैं समझता हूँ कि जब मैं मर जाऊँ तो मेरा जो नाम है, जो अंग्रेजी के पोएट हैं, जो English पोएट्स हैं, उनमें मेरा नाम लिया जाए। क्लियर फ्रेंड्स, पॉइंट क्लियर हुआ। और इसी बात को लेके मैथ्यू अर्नोल्ड ने कहा है, क्या कहा है कि ही इज विद शेक्सपियर, कि वो तो शेक्सपियर के बराबर है, शेक्सपियर के साथ रखा हुआ है। कीट्स का एक वर्क रहा है फ्रेंड्स एंडाइमियन। जो एंडाइमियन है, एंडाइमियन को क्या कहा, a trial of my powers of imagination, कि एक ट्रायल, मेरी जो कल्पना शक्ति है उस कल्पना शक्ति का एक ट्रायल। क्लियर, ट्रायल समझते हैं शुरुआत किसी चीज की। A trial of the, uh, power of imagination, कि जो मेरी इमेजिनेशन पावर है उसका एक trial. Clear friends, trial of the power of my imagination, मेरी इमेजिनेशन का एक ट्रायल, ये John keats ने एंडेमियन को कहा है। Keats poetry जो थी फ्रेंड्स वो क्या थी, वो एक्चुअल में जो कीट्स का नाम लिया जाता है वो लव पोएट में लिया जाता है। लेकिन अगर पीबी शैले की बात करें तो इन दोनों में जहां समानता थी वहीं दोनों क्या थे, दोनों की जो पोएट्री में है उसमें एक अंतर था। और अंतर क्या था, जो कीट्स थे, कीट्स की पोएट्री फ्रेंड्स सेंसुअल थी, कीट्स की जो पोएट्री है वो क्या थी, वो लव पोएट्री थी। लेकिन अगर पीबी शैली की बात करें तो पीबी शैली की जो पोएट्री थी वो क्या थी, फुल ऑफ रिवॉल्यूशनरी स्पिरिट, एक क्रांतिकारी पोएट्री थी, एक विद्रोही पोएट्री थी, एक विद्रोही पोएट थे। कौन, पीबी शैली। और जो कीट्स की पोएट्री है उसमें चूंकि रिवॉल्यूशनरी स्पिरिट नहीं थी, इस कारण जो पीबी शैली हैं वो कीट्स को, कीट्स की जो पोएट्री है उसको डिसलाइक करते थे। Clear friends? Keats poetry was devoid of revolutionary spirit, कि उस पर रिवॉल्यूशनरी स्पिरिट नहीं थी, so Shelley disliked Keats poetry. Friends, background noise आप आज आपको फील हो रहा होगा। एक्चुअल में जो ये लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है ये लगभग पाँच बजे हैं अब, और रिकॉर्डिंग के बाद आपको इमीडिएट मिल जाएगा। आपके जो आपका प्रोजेक्ट चल रहा है उसमें फ्रेंड्स इतना बिजी हूँ कि लेक्चर रिकॉर्ड ही नहीं कर पा रहा था। और बेसिकली जो लेक्चर हैं वो सब मॉर्निंग में रिकॉर्ड होते हैं चार साढ़े चार पाँच बजे तक, तो उसमें चूँकि जो नॉइज़ है वो नहीं होता, उस टाइम सब सोए हुए होते हैं, लेकिन शाम के टाइम रिकॉर्ड करना पड़ रहा है तो ओबियसली थोड़ी इसमें नॉइज़ आपको मिलेगी, लेकिन कोई बात नहीं, काम चला लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए इसको नोट भी कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, दो कैरेक्टर हैं, एक तो है पोरफायरो और उसकी बिलविड है मैडलिन। ये दो कैरेक्टर, एक पोएम है John keats की, वो है the Eve of Saint Agnes, Eve of Saint Agnes से लिए गए हैं पोरफायरो एंड मैडलिन। ये दो कैरेक्टर कहाँ से friends? The Eve of Saint Agnes से। क्लियर? चलिए friends, Compton Rickett, Compton Rickett ने एक कमेंट किया है John keats को लेके, और वो क्या कहा कि Keats is content to express her through in senses. Keats is, क्या कमेंट किया friends? Keats is content to express her, कि जो कीट्स है वो कंटेंट है। कंटेंट का मतलब होता है फ्रेंड्स संतुष्ट, सेटिस्फाइड, कि कीट्स जो है वो कंटेंट है, वो भरे हुए हैं। किससे भरे हुए? To express her, to express his through the senses, express not her him through the senses. Clear friends? क्योंकि वो अपने आप को एक्सप्रेस कर रहे हैं किसके थ्रू, वो सेंस के थ्रू कर रहे हैं एक्सप्रेस, इसलिए वो क्या है, उनको कहा है content to express with sense. Clear friends? Sorry, यहाँ कंटेंट टू एक्सप्रेस भी दोबारा लिखा गया, कोई बात नहीं। चलिए इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स, कीट्स को एक हेलेनिस्टिक पोएट कहा जाता है। कीट्स वॉज अ हेलेनिस्टिक, और इस हेलेनिस्टिक का जो मतलब होता है फ्रेंड्स, हेलेनिस्टिक पोएट क्यों कहा जाता है, क्योंकि वो रिलेटेड थे किससे, Greek history, language and culture से। Related to Greek language, history and culture. और इसीलिए कमेंट भी जो कहा गया कि John Keats was a Greek, वो भी शायद यही रीज़न था कि इसको, अ, कीट्स को क्या कहा गया, हेलेनिस्टिक पोएट या एक ग्रीक कहा गया। क्लियर है फ्रेंड्स? देखिए कीट्स ने एक रिलेशनशिप दिखाया है, एक नेसेसरी रिलेशनशिप दिखाया है अपनी पोएम्स के माध्यम से, और किसमें, जॉय और सोरो के बीच। Clear friends? Keats established a necessary relationship between joy and sorrow. बात क्लियर है फ्रेंड्स? देखिए एक क्वेश्चन, अ, ये आपके एग्जाम में आया है कि कीट्स की एक पोएम थी जिसका उन्होंने फर्स्ट स्टेंजा जो है वो ड्रॉप कर दिया था। मीन्स जब वो पोएम पब्लिश हुई इन द ईयर 1820, 1820 में, तो जो उसका फर्स्ट स्टेंजा था वो पब्लिश नहीं हुआ, उसको John keats ने छोड़ दिया। और वो पोएम कौन सी थी? वो थी friends ode to melancholy. The original first stanza of the poem Ode to a Melancholy was dropped by Keats. और फ्रेंड्स पब्लिश कब हुई ये? 1820 में। क्लियर फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा गया है पीजीटी में। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ जाते हैं। फ्रेंड्स John keats की पोएट्री के अगर सबसे बड़ी क्वालिटी की बात आती है तो ओवरऑल जो क्वालिटी है John keats की पोएट्री की, उसके लिए एक वर्ड आता है सेंसुअसनेस। क्लियर फ्रेंड्स, यानी sensuousness is the characteristic of John Keats poetry. ये क्या है फ्रेंड्स? Keats poetry, यानी कीट्स की पोएट्री की जो सबसे बड़ी क्वालिटी है, जो सबसे बड़ा कैरेक्टरिस्टिक है, वो क्या है? वो है सेंसुअसनेस। क्लियर फ्रेंड्स, और John keats के बारे में एक ईडियम अक्सर यूज होता है, एक फ्रेज आता है, और वो क्या है friends? Rap on the knuckles. Keats को कहा जाता है कि Keats was a victim of, कि कीट्स एक शिकार थे, किसके थे? रैप ऑन न्यूकल्स। और रैप ऑफ जो न्यूकल्स है इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स? न्यूकल्स। तो रैप ऑफ न्यूकल्स है, इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स? इसका मतलब है सीवियर क्रिटिसिज्म। सीवियर क्रिटिसिज्म। बात समझ में आ गई? तो एक सीवियर क्रिटिसिज्म का जो शिकार कहा जाता है वो John keats को कहा जाता है। फ्रेंड्स John keats की एक पोएम रही है और उस पोएम का टाइटल है ला बैले डेम सेंस मर्सी। इसकी अगर थीम की बात करें तो इसकी थीम क्या है friends? A fatal magical love luring a man to his doom. A fatal and magical love luring to his doom. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ एक डूम है, बड़ा अच्छा वर्ड है, और ये वर्ड एक्चुअल में कई बार आपके जो वर्ड पावर है, मीन्स मीनिंग जब पूछा जाता है वहाँ तो उसमें आया है। और डूम का जो मतलब होता है वो फ्रेंड्स होता है वो कोई दुर्भाग्य, क्लियर, यानी बैड लक जिसको हम कह देते हैं। तो इसकी अगर थीम की बात करें तो एक फैटल और मैजिकल लव। फैटल कहते हैं फ्रेंड्स बिल्कुल मीन्स जानलेवा जिसको हम कह देते हैं वो फैटल होता है। जानलेवा, मैजिकल, लव ल्यूरिंग, और एक ऐसे व्यक्ति का लव ल्यूरिंग, एक ऐसे पुरुष का लव ल्यूरिंग जो कहाँ है, जो अपने डूम की तरफ जाता है, यानी जो उसको उसके दुर्भाग्य की तरफ ले जाता है। Clear friends, a fatal magical love luring to his doom. बात क्लियर है फ्रेंड्स। John keats की देखिए बहुत ज़्यादा इन्होंने नहीं लिखा, तीन चार साल का लाइफ स्पेन रहा है इनका, मीन्स जो एक लाइफ स्पेन से मतलब है मेरा यहाँ जो उनका लिटरेरी स्पेन रहा है वो थ्री टू फोर ईयर्स रहा है। और उस थ्री फोर ईयर्स में अगर हम बात करें, एक पर्टिकुलर ईयर आता है एटीन नाइनटीन, अठारह सौ उन्नीस, तो इसको कहा जाता है most productive year of Keats poetry, the most productive year of Keats poetry. बात क्लियर फ्रेंड्स। John keats की जो ओड्स हैं वो क्या है फ्रेंड्स, वो ज़्यादातर बताया था मैंने, वो रेगुलर ओड्स हैं। लेकिन अगर John keats की सोनेट की बात करें तो John keats ने जो सोनेट्स लिखी वो लिखी फ्रेंड्स इटालियन सोनेट्स, यानी जिनको हम दूसरा नाम देते हैं पेट्रार्कन सोनेट, और you can say Italian sonnets. Clear friends. और सोनेट्स को हम डिस्कस कर चुके हैं, इटालियन सोनेट, पेट्रार्कन सोनेट और आपकी English सोनेट और स्पेंसेरियन सोनेट, जहाँ फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर हमने पढ़ी थी उसमें डिटेल से हम इसको हम डिस्कस कर चुके हैं। और अगर इसमें कोई डाउट है, राइमिंग पैटर्न या बहुत सारी चीज़ें समझनी है तो रिलेटेड लेक्चर आप वहाँ देख सकते हैं। Clear friends. Stop and consider, रुको और देखो, क्या देखो, life is but a day. कितनी प्यारी लाइन कह दी फ्रेंड्स, रुको और देखो, जो जीवन है वो क्या है, वो तो एक दिन के लिए है। और ये जो प्यारी लाइन कही है फ्रेंड्स, स्लीप एंड पोएट्री में, ये पोएम है एक, sleep and poetry, sleep and poetry से लाइन ली गई है, stop and consider life is but a day. तो चलिए फ्रेंड्स नोट कर लेते हैं।
Friends, John Keats का एक वर्क रहा है और वो क्या रहा है? हाइपेरियन। ये एक्चुअल में एक ईपिक लिखने का प्लान था John keats का, जो ब्लैंक वर्स में वो लिखना चाह रहे थे और इसी के साथ साथ टेन बुक्स में उसको लिखना चाह रहे थे। लेकिन फ्रेंड्स इसकी two and a part of the third, यानी दो बुक तो पूरी हो गई और तीसरी का थोड़ा पार्ट ही पूरा हो पाया। और ये जो बुक है मीन्स हाइपेरियन की अगर बात करें तो ये कभी कंप्लीट नहीं हुई। Planned to be in ten books, और किसमें है friends? In blank verse you can say. और कंप्लीट कितना हुआ? Two and a part of the third. बात समझ में आ गई फ्रेंड्स? John keats की जो पोएट्री है, John keats की पोएट्री को शेक्सपियरियन कहा है किसी ने, और वो किसने कहा है? मैथ्यू अर्नोल्ड ने, कि Keats poetry was Shakespearean, was Shakespearean. और ये किसने कहा है फ्रेंड्स? मैथ्यू अर्नोल्ड का एक कमेंट रहा है। क्लियर कि John Keats poetry was not imitated in dead of Shakespeare, of Shakespeare but Shakespearean, कि जो शेक्सपियर की पोएट्री है वो डेड थिंग्स का इमिटेशन नहीं है, बल्कि ये तो एक शेक्सपियरियन पोएट्री है। क्लियर फ्रेंड्स? और अगर हम बात करें तो John keats के लिए एक और कमेंट कहा है, वो कहा है Keats was not only the last, कि जो कीट्स थे वो लास्ट नहीं थे, but also the most perfect of the romantics, of the romantics, कि वो तो लास्ट नहीं थे बल्कि जो रोमांटिक्स है, रोमांटिक्स में सबसे जो परफेक्ट है, मोस्ट परफेक्ट अगर पोएट थे तो वो कौन थे? वो John keats थे। और ये क्रिटिकल रिमार्क रहा है फ्रेंड्स डब्ल्यू जे लॉन्ग का। क्लियर फ्रेंड्स? बहुत सारी बातें हम यहाँ कर रहे हैं, बहुत सारे पॉइंट्स हमने यहाँ डिस्कस कर लिए। फ्रेंड्स एक चीज़ और है कि John keats ने जो शेक्सपियर है, शेक्सपियर को कहा है परफेक्ट एग्जाम्पल, और परफेक्ट एग्जाम्पल किसका कहा है? ऑफ नेगेटिव कैपेबिलिटी का। According to John Keats, Shakespeare was the perfect example of negative capability. Clear? यानी नेगेटिव कैपेबिलिटी का परफेक्ट एग्जाम्पल अगर कोई है तो वो क्या है? विलियम शेक्सपियर है। फ्रेंड्स, मुझे लगता है चार या पांच लेक्चर हम John keats पर हमारे आ गए हैं, और जितना भी ऑथर के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो हमारे एग्जाम्स में पूछी जाती हैं उसके पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको सबको हम डिस्कस कर चुके हैं। फ्रेंड्स, इसी के साथ आज हमारे लेक्चर ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट लेक्चर हम डिस्कस करेंगे, या तो हम चार्ल्स लैम्ब लेते हैं या फिर पीबी शैली लेते हैं, इनमें से ही कोई ऑथर हम लेंगे। आप कौन सा चाहते हैं मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, जो आप कहेंगे मैं उसको स्टार्ट कर दूंगा। और फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कर दें ताकि सबको quality material free of cost मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.